सो हे गाइस, कैसे हो सभी लोग, आप सभी का स्वागत है RuNner Gaming को और एक नए वीडियो पे। और आज का वीडियो काफी ज्यादा खतरनाक होने वाला है, क्योंकि यार आज हम लोग करने वाले हैं बहुत ही खतरनाक सा ब्रीडिंग। आप सबकी फेवरेट यूट्यूबर technogamerz भाई का फेवरेट पोकेमॉन मोसंडा लक्स के साथ सारे 5 टावर बॉसेस के साथ करने वाले हैं ब्रीडिंग। और उसके बाद कौन सा खतरनाक पोकेमॉन निकलने वाला है वो जानने के लिए यार वीडियो को जरूर से पूरे एंड तक देखना। I hope आप लोगों को मजा आने वाला है। So guys let's go. So hey guys, welcome है सभी को मेरे प्यारे से palworld की इस दुनिया में। और गाइस आज का दिन मेरे लिए काफी ज्यादा लकी है, क्योंकि देखो यार मेरे सर में एक क्राउन आ चुका है। और गाइस आज हम लोग करने वाले हैं हमारे फेवरेट technogamerz भाई का फेवरेट पोकेमॉन मोसंडा लक्स के साथ ब्रीडिंग, वो भी सारे टावर बॉसेस के साथ। और आप लोगों को तो पता है भाई, वो जो देखो दूर में एक टावर दिख रहा है ना, उस टावर के अंदर जो बॉस रहता है उसके पास जो पोकेमॉन है उसका हेल्थ लगभग 2 लाख है भाई, 2 लाख से भी ऊपर है किसी किसी पोकेमॉन का हेल्थ। और उनका पावर कैसा होता है वो तो आपको पता ही है। तो फिलहाल गाइस हमारे फेवरेट यूट्यूबर technogamerz भाई के मोसंडा लक्स के साथ करने वाले ब्रीडिंग इन सारे टावर बॉसेस के साथ। और देखते हैं गाइस कौन से खतरनाक पोकेमॉन निकलता है। लेकिन गाइस उसके पहले मैंने अपने घर को काफी प्यार से सजाया है भाई, कैसा लग रहा है मुझे जरूर से बताना। लेकिन यार ये जर्मन क्या कर रहा है यहाँ पर, हट जा यार, इसके वजह से कोई देख नहीं पा रहा, इसको हटा देता हूँ एक बार गाइस। वेट, वो पता नहीं उधर तो कुछ कर रहा था हीटर में। ओके इसको हटा दिया। अभी देखो गाइस यार दरवाजा के सामने ही, अरे यार ये क्यों आ जाता है, सबको दिखाना चाहता हूँ और ये लोग सारे आ रहे हैं यार, इनको हटाना पड़ेगा भाई। तू नीचे चला जा भाई, थोड़ी देर के लिए ऊपर मत आ भाई, तू अभी नीचे ही चला जा। ओके फिलहाल देखो गेट के आगे ही फिर से आ गया, खैर छोड़ो इनको, ये तो आने ही वाला है। फिलहाल देखो यार गेट के आगे ही यहाँ पर एक बड़ा सा पर्दा है एंड सिम सिम दरवाजा खुलती है, हम लोग आ चुके हैं अंदर। और अंदर आते ही सबसे पहले तो यार यहाँ पर मेरा शानदार सा बेड है और उसी के बगल में मैंने एक ड्रॉअर रखा है। और इसके अंदर भाई क्या रखा है इन लोगों ने, यार इन लोगों ने तो इसके अंदर वुड्स एंड ओवर भर के रखा हुआ है यार, इनको लॉक करना पड़ेगा। उसके साइड में मैंने यहाँ पर दिया है एक लैंप। पहले तो यार पूरा रूम देख लो कैसा लग रहा है। यहाँ पर बैठने के लिए सोफा, यहाँ पर बैठने के लिए कुर्सी एंड गाइस यहाँ पर सारे एंटिक चेस्ट है ये सारे। इनमें अभी तक मैंने कुछ नहीं रखा है फिलहाल के लिए, इनमें मैंने अभी तक कुछ नहीं रखा है। लेकिन यहाँ पर मैंने थोड़ा सा स्कैल्प रखा था बैलनोर का। मेरे पास देखो बैलनोर लिब्रो स्कैल्प है 12 और बैलनोर स्कैल्प है 7। और भाई एंटिक सिविलाइजेशन कोर मेरे पास 8 आ चुका है। और इससे मैं एक बहुत ही खतरनाक सी चीज अनलॉक करने वाला हूँ, अभी थोड़ी देर में दिखाता हूँ आप सबको। और ऊपर देखो गाइस, ऊपर ये वाला लाइट कैसा लग रहा है आप लोगों को? भाई साहब काफी ज्यादा सुंदर लग रहा है। कौन कौन चाहते हो कि मैं अपना एक बढ़िया सा शानदार सा आलीशान सा रहने का घर बनाऊं, उसका मैं अलग से ही एक घर बनाऊंगा उसके लिए। वहां पर कोई मेरा पोकेमॉन्स होने वाला है, लेकिन भाई वो सारे पोकेमॉन्स ऐसे बस मस्ती के लिए रहने वाले, वो उनसे मैं कुछ काम कराने नहीं वाला उस घर में। अगर आप लोग चाहते हो उसका एक नया सा वीडियो तो मुझे जरूर से बताना कमेंट में, तो मैं उसके लिए अलग से एक वीडियो बनाने वाला हूँ। फिलहाल गाइस मेरे पास बहुत सारे सिविलाइजेशन कोर जमा हो चुका है, तो उससे मैं एक बहुत ही खतरनाक सी चीज ये एबिलिटी ग्लव्स अनलॉक कर सकता हूँ। एंड इसको पहन के देखते हैं इससे क्या होता है। सबसे पहले तो इसको बना लेते हैं यार। इसको बनाने कोई आजा, एनुबिस आजा भाई फटाफट से, कौन है? ओके मेरे पास एक एनुबिस है, I think यही बना देगा। ओके एनुबिस बना दे रहा है। और यहाँ पर शायद से मैंने कुछ लेजेंडरी स्पेयर बनाने दिए थे यार, सारे स्पेयर नहीं बनाए, क्या बात है, कोई बात नहीं। और गाइस यहाँ पे एमओ भी बनाने दिया था यार, एमओ तो बना दे कोई, कोई एमओ बनाने क्यों नहीं आ रहा है भाई? एनुबिस को छोड़ना पड़ेगा बेस में, एनुबिस नहीं है ज्यादा मेरे बेस के अंदर। फिलहाल इसको पहनते हैं, पहन के देखते हैं इससे क्या होता है भाई। मेरे पास ये कहाँ गया? ओके ये मैंने ऑटोमेटिक पहन लिया है, ठीक है। ओ इससे मुझे हेल्थ दिख रहा है, देखो एनिमीज के सर के ऊपर देखो यार, हेल्थ दिख रहा है, अटैक दिख रहा है, डिफेंस दिख रहा है। अच्छा बेटा ऐसा सीन है क्या? मतलब मैं एनिमी पोकेमॉन को जब देखूंगा तब उसका health and attack and defence दिखने वाला है मुझे। इससे मुझे उस पोकेमॉन के अटैक पावर भी पता लगने वाला है। वैसे खैर गाइस ये सब छोड़ते हैं, अभी फिलहाल चलते हैं गाइस हमारे ब्रीडिंग बेस में, जहाँ पे आज हम लोग बहुत ही खतरनाक सब ब्रीडिंग करने वाले हैं। और गाइस टेन टेन फाइनली हम लोग आ चुके हैं हमारे ब्रीडिंग बेस में। और देख सकते हो भाई चारों तरफ मोसांडा ही मोसांडा। और भाई साहब मैंने जितने भी टावर बॉस पोकेमॉन थे वो सारे टावर बॉस पोकेमॉन को ब्रीड कर लिया है। यहाँ पर ग्रीस बोल्ट के साथ एक बहुत ही बॉस मोसांडा का फाइट होने वाला है। और ये मामूली बॉस मोसांडा नहीं है, इसके पास ferocious, swift, lucky and lord of the lightning का पावर है भाई। इसके पास काफी बढ़िया पैसिव स्किल्स है भाई साहब। तो इन दोनों को मिला के जो पोकेमॉन होने वाला है ना वो काफी नेक्स्ट लेवल का होने वाला है। लैलिन के साथ भी मोसांडा है एंड इसके पास कुछ खास पावर नहीं है। और ये वाला लैलिन के पास भी कुछ खास पावर नहीं है। यहाँ पर ओजग है, ओजग के साथ भी एक बॉस मोसांडा है। फैलरिस है, फैलरिस के साथ भी मोसांडा है। और देखो गाइस ये वाला फैलरिस कोई मामूली सी फैलरिस नहीं है, इसके पास जो एबिलिटी है वो स्विफ्ट वाला एबिलिटी है भाई साहब, इससे उसका अटैक पावर काफी इंक्रीज हो जाता है। फिर शैडो वीक के साथ होने वाला है एक बॉस मोसंडा का ब्रीडिंग। और ये वाला जो मोसंडा लक्स है ना, इसका भी भाई साहब काफी तगड़ा पैसिव स्किल्स है। ये सारे साइनी मोसंडा लक्स है, मतलब इन दोनों को ब्रीडिंग करके जो पोकेमॉन आने वाला है वो भी काफी पावरफुल होने वाले है। सो गाइस let's go, हम लोग फटाफट से ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं। पहले तो इस शैडोविक को उठाते हैं भाई, आजा यार, सबका ब्रीडिंग आज करेंगे। सबसे पहले फैट शैडोविक को यहाँ पे छोड़ते हैं। ओ नो, यहाँ पर तो यार काफी सारे अंडे भी है। ये सारे अंडे मैं उठाना भूल गया था। ये काम करते हैं यार, पहले तो सारे ब्रीडिंग फार्म को मैं खाली करता हूँ, क्योंकि यार लास्ट टाइम मैं ब्रीड कर रहा था टावर बॉस पोकेमॉन का एंड वो सारे टावर बॉस पोकेमॉन का ब्रीडिंग कंप्लीट हो चुका है। एंड गाइस कौन कौन चाहते हो मैं सारे बॉस टावर पोकेमॉन को मैक्स करूं एंड उसके बाद उन सारे मैक्स पोकेमॉन के साथ जितने भी टावर बॉस पोकेमॉन है उन सबको बीट करूं, मुझे जरूर से बताना कमेंट पर। अगर आप लोग ये चीज चाहते हो तो। काफी सारे अंडे आ चुके हैं मेरे पास। सबसे पहले तो अंडे को यहाँ पर खाली कर दो यार। देखो यहाँ पर कितने सारे इलेक्ट्रिक एग है। I think मैं नेक्स्ट एपिसोड में ग्रीस बोल्ट को मैक्स करने वाला हूँ, क्योंकि यार मेरे पास काफी सारा ग्रीस बोल्ट के अंडे हो चुका है। ओके शैडोविक के साथ कौन था? ओके मोसन डलक्स को लेना पड़ेगा एक, I think इसके पास। ओके ये, ये एक शैडोविक के साथ ये पोकेमॉन था। ओके सैडोविक के साथ ये मोसन डलक्स था, इसके पास ये एक साइनी मोसन डलक्स है। और सैडोविक कहाँ गया यार? सैडोविक गायब भी हो गया क्या? ओके यहाँ पर असाइन कर दिया यार, लेकिन यहाँ पर रेड आ चुका है, ऊपर से रेड आ रहा है क्या? मेरे पास जेट ड्रैगन है, उसको छोड़ देता हूँ, रुको। अब आ जा भाई, कौन आएगा? वो लोग ऊपर से आ रहा है। ओ भाई वैनम क्रिस्ट भी आ रहा है और इंसिनरामा आ रहा है भाई साहब ब्रेड करने मेरे बेस में। वो देखो वो लोग ऊपर ही आ रहा है, ऊपर से ही आ रहा है। आने दो फिलहाल, मेरा जेटर ड्रैगन उनके लिए काफी है भाई। लीजेंडरी पोकेमॉन 50 लेवल का जेटर ड्रैगन काफी है भाई उन सारे रेडर्स के लिए। ओके ये सो क्यों जा रहा है सैडोविक यार, उठ जा भाई। इसको तो पहले यहाँ पर असाइन करना काफी ज्यादा मुश्किल हो रहा है। रुको गाइस, इसको पहले असाइन करते हैं अच्छे से। ओके ब्रीडिंग फार्म में असाइन हो चुके हैं सैडोविक एंड मोसंडा। देखते हैं कौन सा अंडा निकलता है। अभी हम लोग को देना पड़ेगा फैलरिस के साथ। नेक्स्ट नेक्स्ट कॉम्बिनेशन कौन सा है वो देख लेता है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन होने वाला है फैलरिस के साथ मोसंडा, एंड उसके लिए नॉर्मल से मोसंडा है, ठीक है ना। ये वाला मोसंडा साइनी मोसंडा है भाई। ओके ये सारे इधर आ चुका है यार, इनके साथ पहले फाइट ले लेते हैं, वरना ये सारे मेरे बेस को तोड़ देंगे। रुक जा बेटा, सबको दिखाता हूँ मजा, अभी दिखाता हूँ सबको मजा। यार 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 आग जला दिया, आग जला दिया। वो सारे मेरे ब्रीडिंग फार्म को तोड़ रहे हैं। मार जट्टा ड्रैगन, फटाफट से मार यार, साढ़े तोड़ रहे हैं, मार दे यार। ओके ओके मार रहे मार रहे, फाइनली मार रहे हैं। देखो देखो ये ब्रीडिंग फार्म में आग लगा दिया। उधर से आ रहा है एक इंसिडेंट नॉट आ रहा है उधर से। रुको इधर तो मैं फ्रॉस्टिलन को छोड़ता हूँ। फ्रॉस्टिलन भाई इसको फ्रीज करके मारेगा। अच्छा फ्रॉस्टिलन यहाँ पे अटैक दे रहा है। लिम्फुक भी आ चुका था, लिम्फुक भी आ चुका था भाई। वो देखो उधर से आ रहा है, वैनम क्रिस्ट आ रहा है। मेरे पास गन भी है, मैं इसको गोली गोली से मारता हूँ। रुको गाइस, चल बेटा जा भाई, किसी गलत जगह में आ चुके हो तुम लोग भाई, ऐसा मारूंगा ना यहाँ पे आने का नाम नहीं लोगे। <laughs> डर गए भाई, डर गए, जा रहे गाइस, वापस जा रहे, डर गया भाई, डर गया बेचारा, डर गया। उसको मार दूं क्या यार, छोड़ देते हैं भाई, बेचारा मारा जाएगा फालतू में, उसको मारना नहीं चाहता हूं मैं। अभी फिलहाल गाइस नेक्स्ट कॉम्बिनेशन होने वाला है फैलरिस के साथ मोसंडा लक्स, और इसको तो पकड़ना काफी ज्यादा मुश्किल है। अरे यार रुक जा रुक जा रुक जा, तुझे पकड़ना है। ये देखो देखो ये तो चले जा रहा है, तब से चले जा रहा है, चले जा रहा है। लेकिन गाइस ये वाला आग कौन बुझाएगा? ये वाला आग तब से जल ही रहा है, इसको कौन बुझाने आएगा? ओ तेरी इधर भी अंडा है, सारा अंडा खराब हो जाता है भाई अभी तो आग से। चलो इन अंडे को मैं इन बॉक्स में रख देता हूँ। अच्छा ये बॉक्स फुल हो चुका है। फैलरिस बेटा आजा। ओके फाइनली मैंने फैलरिस को पकड़ लिया। फैलरिस के साथ होने वाला है मोसन डलक्स, चला गया फैलरिस एंड उसके साथ मोसन डलक्स कौन सा है? ये वाला है क्या, देख लेते हैं। नहीं ये तो नहीं है, ये एक साइनी मोसंडा है, उसके साथ नॉर्मल मोसन डलक्स होगा आई थिंक सो। अरे यार ये भी साइनी है, नॉर्मल वाला कोई मिल नहीं रहा है क्या? ओके आई थिंक ये नॉर्मल वाला होगा। हाँ ये नॉर्मल सा है। देखते हैं गाइस फैलरिस और मोसन डलक्स के साथ ब्रीडिंग करके कौन सा पोकेमॉन निकलता है। अच्छा ये सो गया भाई, ये ऐसा नहीं हुआ है, ये भी सो गया है। आजा बेटा, तेरे साथ आज फेलरिस का, अच्छा फेलरिस को पकड़ लिया, गलती से फेलरिस को पकड़ लिया। ओके फेलरिस जा चुका है, मोसन डलक्स को भी जाना पड़ेगा अभी तो। यार फ्रॉस्टलियन हट जा, सामने से हट जा, देख नहीं रहा है क्या? तेरे दोस्त को मैं आज ब्रीडिंग करा रहा हूँ, तुझे भी ब्रीडिंग करना है क्या? हट जा भाई, तेरे साथ बाद में ब्रीडिंग कराऊंगा सबका, हट जा। यार ये तो हट ही नहीं रहा है, लगता है इनको भी ब्रीडिंग कराना पड़ेगा। एंड नेक्स्ट होने वाला है काफी मजेदार कॉम्बो ओजर्क के साथ बहुत ही पावरफुल मोसंडा लक्स। भाई ओजर्क भी एक काफी पावरफुल इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन है एंड मोसंडा भी काफी, सॉरी ये मोसंडा मोसंडा बोल रहा हूँ, ये मोसंडा लक्स है सारे। ये मोसंडा लक्स भी काफी पावरफुल इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन है। और इसके पास जो पैसिव स्किल्स है गाइस, एक बार देखो यार, motivation leader, swift runner, lord of lightning. भाई साहब इसके बाद जो पोकेमॉन आने वाला है वो काफी ज्यादा पावरफुल तगड़ा सा लाइटनिंग वाला ही पोकेमॉन आएगा। फिलहाल इन दोनों को पकड़ते हैं यार, कहाँ पे गुम हो चुका है देखो। ओजक कहाँ पे गया? ओके ओजक उधर कहाँ घूम रहा है? आजा बेटा, आज तेरा तो दिन बन जाएगा, तेरे साथ एक बढ़िया सा मोसन डलक्स का ब्रीडिंग कराने वाला हूं मैं। ओके लैलिन यहाँ पर घुस चुका है, लैलिन को हटाते हैं, रुको गाइस लैलिन को हटाते हैं। ओके ओजक जा चुका है। फ्रॉस्टिलियन बेटा तेरे साथ बाद में कराऊंगा ब्रीडिंग, तू पहले तो हट जा भाई। इसको यार बॉल के अंदर लेता है, वरना ये मेरे सामने घूमता रहता है और बोलता रहता है भाई ब्रीडिंग करा दे मेरा भी, उसके साथ बाद में ब्रीडिंग कराऊंगा सारे लीजेंडरी पोकेमॉन का। ओके ये वाला है वो मोसन डलक्स। भाई तू कहाँ दौड़ रहा है, रुक जा बेटा। ओके आ गया, इसके साथ अभी कराने वाला हूँ बहुत ही खतरनाक लीजेंडरी पोकेमॉन ओजक का। ओके फाइनली जा चुका है। और यहाँ पर केक्स है, ओके यहाँ पर 14 केक्स है। सारे ब्रीडिंग फार्म में मैंने पहले से केक्स रख दिए थे गाइस, तो यार I think so breeding start हो चुका है। और ये देखो इन दोनों का एक अंडा भी दे दिया। भाई साहब ये अंडा दिखने में काफी छोटा लग रहा है, लार्ज इलेक्ट्रिक एग। अच्छा बड़ा ही है वैसे तो, लार्ज इलेक्ट्रिक एग। अच्छा ह्यूज वाला सबसे बड़ा होता है, उससे छोटा लार्ज होता है, ठीक है। I think इसमें से कुछ लार्ज टाइप पोकेमॉन निकलने वाला है, तो let's see सारे अंडे का मैं एक साथ ही ओपन करने वाला हूँ। नेक्स्ट ब्रीडिंग कॉम्बो है लैलिन के साथ मोसंडा का। ओके लैलिन कहाँ पे, लैलिन कहाँ पे, लैलिन कहाँ पे? ओके लैलिन यहाँ पर है, रुक जाओ लैलिन, आपके साथ ब्रीडिंग कराने वाला हूँ अभी फिलहाल। ये लैलिन तो एक लड़की है वैसे तो, लड़की पोकेमॉन है ये। यार ये तब से चले जा रहे हैं, रुक जा यार, रुकने का नाम नहीं ले रहेगा, मैं इनके पीछे पीछे दौड़ रहा हूँ। चलो फाइनली पकड़ में आया। और ये ये यहाँ पर आग लगा दिया गाइस, यहाँ पे वाटर टाइप पोकेमॉन को मुझे डालना पड़ेगा, ठीक है ना, यहाँ पर वाटर टाइप पोकेमॉन को डालना पड़ेगा। ओके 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 यहाँ पर आग लग गया है, इसलिए यहाँ पर ब्रीडिंग नहीं हो रहा है। यहाँ पर मैं एक वाटर टाइप पोकेमॉन को डालता हूँ, रुको गाइस, जो इन सारे आग को बुझाने वाला है। चलो भाई यहाँ पर पेंगुलेट को छोड़ देता है, पेंगुलेट ही काफी है इन छोटे से आग के लिए। देखो देखो पेंगुलेट कैसे कैसे कूद कूद के जा रहा है भाई आग को बुझाने। I think ये बुझा देगा अभी। चलो इसको बुझाने देते हैं, तब तक मैं उसको किसी और ब्रीडिंग फार्म में लगाता हूँ। ओके ये आ चुका है एंड इसको लगाता हूँ ये वाले ब्रीडिंग फार्म में। चलो लैलिन जा चुका है, उसके साथ और एक मोसन डलक्स जाने वाला है। अच्छा ये तो साइनी मोसन डलक्स है, उसके साथ नॉर्मल सा जाएगा। ओके ये नॉर्मल सा मोसन डलक्स है।
चलो देखना पड़ेगा मेल फीमेल मैंने ठीक ठाक रखा है कि नहीं रखा यार। मेल फीमेल का भी गलती हो जाता है कभी कभी। वो ओके मेल फीमेल ठीक है यहाँ पे, एंड यहाँ पे भी ठीक है ना मेल फीमेल, मैंने ये चेकआउट नहीं किया। ओके यहाँ पे दो मेल हो चुका है यार, एक फीमेल चाहिए था। I think एक मोसंडलक्स को यहाँ से हटाना पड़ेगा और यहाँ पे एक फीमेल मोसंडलक्स को मुझे डालना पड़ेगा, सॉरी मेल मोसंडलक्स को डालना पड़ेगा। क्या है, दोनों फीमेल है, एक मेल को डालना पड़ेगा। ओके तू जा बेटा, तू आ जा। ये कौन सा है पहले चेक करते हैं। I think इस बार होने वाला है। अरे यार फिर से दो दो फीमेल आ चुका है, एक मेल चाहिए था। रुको रुको मैं पहले देख लेता हूँ। मेल फीमेल मेल फीमेल, अच्छा यहाँ पर दो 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 फीमेल आ चुका है गाइस। मुझे इस मोशन डलक्स को हटाना पड़ेगा और यहाँ पर दूसरा मोशन लक्स को लाना पड़ेगा। फीमेल आ चुका है, ये मेल आ चुका है। ओके मेल मोशन डलक्स को डाल दिया, आ जाओ। फेलरिस किधर है? ओके यहाँ पे है फेलरिस। चलो बेटा जल्दी जल्दी ब्रीडिंग स्टार्ट करो। ओके ऑलराइट यहाँ पे मेल फीमेल आ चुका है, अभी आराम से ये लोग ब्रीडिंग कर सकता है। और एक मोशन डलक्स है, इसके साथ करने वाला हूँ ब्रीडिंग हमारा खतरनाक से ग्रिसबोल्ट के साथ। और वो देखो पेंगुलेट ने वहां पे आग बुझा दिया है, I think अभी स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे। ओके इसको ला दिया। एंड गाइस आजा ग्रिसबोल्ट बेटा, तेरा तो आज बल्ले बल्ले सावा सावा होने वाला है। तेरे भाई, सॉरी सॉरी भाई बोल रहा हूँ, तेरे जैसा ही एक पोकेमॉन मुझे मिला है। एंड दोनों का ब्रीडिंग गाइस यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर अंडा है ना, पहले चेकआउट कर लेता हूँ। सॉरी यहाँ पर केक्स है ना, पहले चेकआउट कर लेता हूँ। यार यहाँ पे केक्स नहीं है, ओके केक्स लाना पड़ेगा यहाँ पे। <clears throat> चलो गाइस मैंने यहाँ पर केक्स रख दिए काफी सारे, थर्टीन केक्स रख के रख दिया। अभी गाइस इन दोनों के कॉम्बिनेशन का साथ जो पोकेमॉन निकलने वाला है काफी खतरनाक हो सकता है, क्योंकि ये भी एक इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन है, ये भी एक इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन है भाई। Let's see कौन सा खतरनाक सा पोकेमॉन निकलता है। ओके सो गाइस हम लोग आ चुके हैं अपने मेन बेस पे, उन लोगों का ब्रीडिंग स्टार्ट हो चुका है। अभी फिलहाल यार मुझे एक सैडल चाहिए था, वो भी एस्ट्रागन का। और भाई एस्ट्रागन का सैडल मैंने अभी तक अनलॉक नहीं किया है, और उसके लिए मुझे यहाँ पर बिल्ड करना पड़ेगा। यार वो सैडल बनाने वाला वर्क बेंच किधर गया? इधर ही तो था। देखो यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है। Okay okay pearl gear work bench मिला, ये मुझे चाहिए था यार। इसको मैंने अभी तक अपने नए बेस पे बिल्ड नहीं किया था, इसको यहाँ पे बिल्ड कर देते हैं। यार एनुबिस आजा, फटा फटाफट बना दे। मेरे पास एक एनुबिस है, ओके इसी से काम कराता हूँ। चलो काफी जल्दी बना दिया। अभी गैस हम लोग बनाने वाला है, देखो रिलैक्सरस मिसाइल लॉन्चर भी बना सकता हूँ, क्या बात है। ओके मुझे एस्ट्रागन का एक सडल बनाना है और सैडोविक का भी सडल बनाना है, रैग्नाक का भी सडल बनाना है। भाई काफी सारा सडल बनाना है मुझे। पहले तो एस्ट्रागन का सडल बनाता है, बना दे एनुबिस, बना दे भाई। ओए बेटा एनुबिस बना दे, किधर जा रहा है? उधर नहीं भाई, इधर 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 बना दे भाई, फटाफट बना दे। ओके क्योंकि यार मेरे पास सारे देखो लेजेंडरी पोकेमॉन आ चुका है, लेकिन गाइस मैं लेजेंडरी पोकेमॉन को अभी राइड नहीं कर पाऊंगा, उसके लिए मुझे सैडल चाहिए और सैडल सारे मैंने अभी तक अनलॉक नहीं किया है। सबसे पहले जो मेरे पास 49 लेवल का एस्ट्रेगन है उसको मैं रिप्लेस कर देता हूँ किसके साथ, ऑस्ट्रेलियन गेल ओके नेक्रोमस नेक्रोमस अभी फ़िलहाल मुझे नहीं चाहिए। <clears throat> हो गया क्या? यार ओके होने वाला है, हो चुका है। फाइनली गाइस हम लोगों ने अनलॉक कर लिया है अपना एस्ट्रैगन का सैडल। इसके बाद मैं एस्ट्रैगन के ऊपर चढ़ के आराम से कहीं पे भी जा सकता हूँ भाई साहब। ओ भाई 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 भाई, क्या लग रहा है भाई, क्या लग रहा है एस्ट्रैगन का सैडल। और देखो इसके विंग्स में देखो कैसे आग निकल रहा है भाई चारों तरफ़ से। यार अपना बेस भी देखो काफ़ी सुंदर लग रहा है नाइट के टाइम में। कैसा लग रहा है। ऊपर मैंने सारे व्यूइंग केज रखा है, उसके अंदर जितने भी मेरे एक्स्ट्रा पोकेमॉन्स है वो सारे रहता है। और मेरा सा छो और साइड और नीचे ही मेरा छोटा सा प्यारा सा रहने का घर, उसके नीचे फ़ार्मिंग चल रहा है। भाई साहब, मज़ा आएगा भाई इसको राइड करके। लेकिन गाइस इसका स्पीड ज़्यादा नहीं है, हमें जेटर ड्रैगन का सैडल चाहिए। उसके लिए हमें जेटर ड्रैगन का सैडल चाहिए, जिससे हम लोग काफ़ी जल्दी जल्दी जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एपिसोड में मैं ज़रूर से जेटर ड्रैगन का सैडल अनलॉक कर दूँगा आई होप सो और ये चीज़ देखो गाइस मैंने चारों तरफ़ लाइट भी लगा दिया, रात के टाइम में कहीं पे भी अंधेरा नहीं होने वाला है, ठीक है। ये देखो, ऊपर सीलिंग में लाइट लगा दिया, ठीक है ना। और देखो छोटे छोटे लैम्प भी लगा दिया मैंने चारों तरफ़, ये एक लैम्प है, देखो इसमें छोटा सा लाइट जल रहा है, ठीक है। क्योंकि रात के टाइम में कोई अगर हमारे बेस पे रेड करने आ जाए तो मेरे पोकेमॉन को दिखाई देने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो, इसीलिए चारों तरफ़ मैंने लाइट लगा दिया। मैं सोच रहा हूँ एक प्यारा सा एक मतलब महल जैसा एक घर बनाने के लिए इस पूरे वर्ल्ड में मज़ा आ जाएगा भाई उसके बाद तो फिर देखने में गेम को। फ़िलहाल गाइस रात हो चुका है, मैं भी जाता हूँ सोने और कल सुबह हम लोग चेकआउट करेंगे उन सारे अंडे को। ऑल राइट गाइस गुड मॉर्निंग हो चुका है एक प्यारा सा सुनहरा दिन। और भाई साहब फटाफट से हम लोग चलते हैं हमारे ब्रीडिंग बेस में, देखते हैं कौन से पोकेमॉन निकलता है। किसी का अंडा निकला है क्या? ओके इनका अंडा निकल चुका है, दो दो अंडा दे दिया इन लोगों ने। ओके तीन अंडा दिया, दो नहीं तीन अंडा दिया था भाई। पहले तो एक को ओपन करेंगे, ठीक है। उसके बाद इन लोगों के बीच में से कुछ अंडा, यार मेल फीमेल नॉट प्रेजेंट, यहाँ पर भी मेल हो फीमेल हो चुका है दो दो। रुको रुको रुको, अच्छा यहाँ पर ये भी फीमेल एंड ये भी फीमेल, ठीक है। मुझे इस मोशन डलक्स को हटाना पड़ेगा गाइस, मुझे और एक फीमेल मोशन डलक्स को यहाँ पर डालना पड़ेगा, ठीक है। पहले तो ये मोशन डलक्स फीमेल है, ठीक है। मैंने गलती कर दिया है, डालने के टाइम में मुझे देखना चाहिए था। फीमेल, ये भी फीमेल, ये भी फीमेल, मेल मोशन डलक्स नहीं है क्या? ओके गाइस बड़ी मुश्किल से मुझे मिला है, एक मोशन डलक्स मिला है भाई, वो मेल मोशन डलक्स मिला है बड़ी मुश्किल से। लेकिन गाइस ये मोशन डलक्स थोड़ा सा समझ सकते हो ना, छोटा मोशन डलक्स है, लेकिन इससे काम चल जाएगा यार। इसके साथ मैं जो ब्रीडिंग करा रहा था वो काफी बढ़िया मोशन डलक्स था भाई। वो देखो ये वाला भाई साहब, ये ना भाई वो था मतलब साइनी वाला मोशन डलक्स था, इसके पास काफी प्यारा प्यारा स्किल्स था भाई। खैर अब हमें इसी से देखना पड़ेगा कौन से टाइप का पोकेमॉन निकलता है। ओके भाई, ओ तेरी भाई साहब, यहाँ पर देखो कौन सा अंडा निकल रहा है भाई, लार्ज एक मिला है यहाँ से भाई साहब। आई थिंक सो यहाँ से भाई काफी बढ़िया सा फायर टाइप पोकेमॉन निकलने वाला है। ओ ये क्या ये लाइटनिंग वाला है और वो देखो ग्राउंड अटैक आता है उनको। बट गाइस इनका कॉम्बिनेशन देखो, ये भी भाई लार्ज सॉर्चिंग एग मिला है। सेम सेम पोकेमॉन निकल रहा है क्या, देखना पड़ेगा। ये अंडा है, ये ये वाला जो अंडा है ये इन दोनों का है, ठीक है। एंड ये वाला जो अंडा है इन दोनों का है। देखेंगे गाइस कौन सा पोकेमॉन निकलता है एट the end. और यहाँ पर ग्रीस बोल्ट के साथ मोशन टका हो रहा है। ओ भाई दोनों ही इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन है, बट भाई इनका अंडा देखो, इनका अंडा देखो गाइस, इनका अंडे से भाई लग रहा है ग्राउंड टाइप कुछ पोकेमॉन निकलने वाला है भाई। देखते यार ये अंडे को खोल के देखना पड़ेगा। और इसका वो देखो यार लेवल देखो, 50 लेवल था वो भी अंडे का। यार काफी खतरनाक खतरनाक अंडे निकल रहा है। और एक अंडा हमें चाहिए, वो हमें इन दोनों का अंडा चाहिए यार। थोड़ी देर में इन दोनों का भी अंडा निकल जाएगा। तब तक मैं एक काम करता हूँ गाइस, ऊपर वाला एरिया में सोच रहा था इधर सारे एग इंक्यूबेटर्स को लगाने के लिए। देखो नीचे एग इंक्यूबेटर्स नीचे इधर उधर बिखरे पड़े हैं, तो मैं थोड़ा सा ऑर्गेनाइज तरीके से रखने वाला हूँ सारी चीजों को। तो फटाफट से मैं यहाँ पर काफी सारे एग इंक्यूबेटर लगा देता हूँ, क्योंकि यार नेक्स्ट एपिसोड हमारा होने वाला है काफी मजेदार, जिसमें मैं एक बहुत ही खतरनाक से पोकेमॉन को मैक्स करने वाला हूँ। और मेरे पास तो यार cloth and ancient civilization parts भी नहीं है, ये मुझे लाना पड़ेगा फटाफट से अपने मेन बेस से, मैं जल्दी जल्दी लाता हूँ। ओके सो ऑलराइट गाइस, मैंने काफी सारे क्लोथ्स एंड भाई सिविलाइजेशन पार्ट्स लेके आ चुका हूँ अपने मेन बेस से। अभी फिलहाल गाइस फटाफट से मैं सारे यहाँ पर एक इंक्यूबेटर्स लगा देता हूँ। काफी सारे लगाएंगे भाई, काफी सारे। ओके पेंगुलेट भी आ चुके हैं इन लोग को बनाने के लिए। ओ भाई फाइनली मैंने काफी सारे यहाँ पर एक इंक्यूबेटर लगा दिया है। इसके बाद अभी अंडे को मैं काफी आसानी से यहाँ पर अनलॉक कर सकता हूँ। ओ भाई कितने सारे, लगभग मैंने थर्टी या फोर्टी ऐसा कुछ होगा यहाँ पे फिलहाल। ओ वो देखो, वो देखो कौन सा अंडा भाई साहब, ह्यूज डार्क एग। ओ तेरी, इससे कौन सा अंडा निकलने वाला है भाई? इन दोनों का तो हो चुका है। अभी गाइस देखने का टाइम आ चुका है कौन सा पोकेमॉन निकलने वाला है। सबसे पहला पोकेमॉन तो गाइस हम लोग ये चेकआउट करेंगे, क्योंकि इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है काफी ज्यादा खतरनाक कॉम्बिनेशन है। एंड देखते गाइस कौन सा पोकेमॉन निकलता है। So guys ready, one two and three guys. ओ तेरी गाइस क्या निकला ये, लॉट ऑफ लाइटनिंग मेमोरेस्ट भाई साहब, काफी तगड़ा पावरफुल मेमोरेस्ट निकला है वो भाई, क्या ही खतरनाक। एंड गाइस देखते हैं इससे क्या निकलता है। ये है लैलिन और मोसंडा, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से क्या निकलता है भाई। I think कुछ बढ़िया कुछ निकलने वाला है। सो गाइस रेडी इनके लिए, one two एंड थ्री। यार रेप्टायरो निकला भाई। आप लोग सोचो यार रेप्टायरो कैसे निकल सकता है, रेप्टायरो कैसे निकला भाई? मम्मी है लैलिन और पापा है मोसंडा, तो इसलिए मोसंडा और लैलिन के कॉम्बिनेशन से रेप्टायरो कैसे निकल सकता है भाई? ये तो कुछ अलग ही कैलकुलेशन हो रहा है यार। मुझे तो लगा था कुछ अलग ही एकदम हटके से भाई, इस गेम के अंदर ही नहीं है ऐसा कुछ पोकेमॉन निकलने वाला है भाई। यार ये तो <laughs> गलत सीन हो गया। देखते हैं फ्लैरिस के साथ मोसंडलस का ब्रीडिंग हुआ है, इसके बाद कौन सा पोकेमॉन निकल रहा है। एंड भाई रेडी वन टू, और ये का भाई रैग्नारोक निकला है। वो तेरी भाई, इसके पास काफी बढ़िया स्किल है, स्विफ्ट का स्किल है। शैडो वीक विद मोशन डलक्स। देखते हैं एक डार्क टाइप और इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमॉन के बीच में कॉम्बिनेशन क्या बनता है भाई। वन टू, और ये क्या भाई बेकॉन निकला इन दोनों के बीच में से। यार मुझे तो लगा था एक बढ़िया सा कुछ मिलेगा यार। ओके लास्ट पोकेमॉन देखते हैं इन दोनों के कॉम्बो से क्या निकलता है। ओजग है और मोशन डलक्स है, I think कुछ बढ़िया से निकलेगा। और ये एनुबिस मेरे आगे पीछे क्यों घूम रहा है? रुक जा बेटा, तेरे साथ भी बाद में कराने वाला हूँ सबका ब्रीडिंग। वन टू, यार मेनास्टिंग भाई साहब मैं सोचा था कुछ अलग ही चीज निकलने वाला है भाई। मेनास्टिंग निकला है। मेनास्टिंग वैसे काफी पावरफुल पोकेमॉन है, इसको हल्के में मत लेना गाइस। ओके भाई साहब अभी दिखाता हूँ गाइस सबका स्किल्स कैसा है। रुको रुको रुको, इनको हटा दे, इनको हटा दे। अभी इनका बीटिंग स्टॉप करा था भाई, आपका अब इनका हो चुका है, ठीक है ना। मुझे पता लग गया क्या होने वाला है। ओके हमें मिला है ये मेमोरिस्ट, लॉट ऑफ लाइटनिंग। भाई मेमोरिस्ट के अंदर लाइटनिंग का पावर कैसे आ सकता है भाई, मुझे ये चीज देखना है भाई। मेमोरिस्ट जितने भी अटैक करते हैं, ग्राउंड अटैक करता है, ग्रास अटैक करता है, विंड अटैक करता है, बट भाई मेमोरिस्ट को कभी नहीं देखा भाई लाइटनिंग का पावर यूज करते हुए। तो गाइज आज तो देखना है भाई मेमोरिस्ट को लाइटनिंग का पावर कैसे इस्तेमाल करता है ये। उसके बाद मिला है मुझे एक रैग्नारोक मिला है, और ये नॉर्मल सा रैग्नारोक है, बट इसके पास एक पैसिव स्किल है स्विफ्ट वाला। एक बेकॉन मिला है, इसके पास पैसिव स्किल है मोटिवेशनल लीडर का। एंड I think एक रेप्टायरो मिला है यार, ये वाला रेप्टायरो मिला है मुझे, देखो जेन माइंड। भाई ये कौन सा स्किल है यार, अभी तक मैंने नहीं देखा था जेन माइंड वाला कौन सा कौन सा स्किल है। ये देखो गाइस जेन माइंड, ये कौन सा स्किल है, इसको तो चेक करना पड़ेगा भाई, इसका कौन सा स्किल है। ओके गाइस हम लोग को यहाँ पर फाइव पोकेमॉन मिला, मिनस्टिंग, बेकॉन, रैग्नाहॉक, मेमोरिस्ट और रेप्टायरो। लेकिन गाइस सबसे ज्यादा खास यहाँ पर जो एबिलिटी वाला मुझे यहाँ पर पोकेमॉन मिला वो है मेमोरिस्ट। ये वाला मेमोरिस्ट, इसके पास लॉट ऑफ लाइटनिंग का भी पैसिव स्किल है। और I think मुझे और एक मेमोरिस्ट मिला है जिसको मैंने अभी अभी अनलॉक किया है, आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखो ये वाला मेमोरिस्ट, इसके पास पैसिव स्किल देखो lot of lightning and runner वाला भी पैसिव स्किल है भाई। बट ये वाला जो मेमोरिस्ट है ये अल्फा टाइप मेमोरिस्ट है और ये वाला नॉर्मल मेमोरिस्ट है। सो गाइस हम लोग इसको लेके चलना है। सो गाइस हम लोग इसको लेने वाले हैं, इसको अभी फिलहाल हम लोग लेवल अप करने वाले हैं। लेवल अप करके देखने वाले हैं भाई इसका अटैक कैसा होता है। मेरे पास काफी सारे ट्रेनिंग मैनुअल पड़ा हुआ है, तो फटाफट से मैं ट्रेनिंग मैनुअल ले लेता हूँ। इधर तो नहीं रखा था। ओके यहाँ पे एक है यार, और भी तो था, सत्तर अस्सी था मेरे पास, मैंने काफी सारे जमा किया था। इधर रखा है क्या? इधर भी नहीं रखा यार मैंने तो। फिर मैंने कहाँ पे रखा, थोड़ा ढूंढना पड़ेगा। I think यहाँ पे रखा होगा। ओके मिल चुका है ट्रेनिंग मैनुअल। देखो गाइस एक्सेल वाला मेरे पास 78 पड़ा हुआ है भाई, काफी सारा जमा हो गया था। अभी फिलहाल मैं इन सबको इस्तेमाल करने वाला हूँ इस मेमोरिस्ट को मैक्स करने के लिए। एंड देखते हैं गाइस उसके बाद क्या होता है। अभी ये लेवल वन का है ना, अभी देखो कैसे इसका लेवल अप होता है। वन टू और थ्री, एक ही एक ही भाई ट्रेनिंग मैनुअल में 48 लेवल का हो गया गाइस। इसको 50 लेवल कर दूं क्या? इसको 50 लेवल कर देते हैं गाइस। रुको वेट यार, 49 तक ही हो पाएगा क्योंकि मेरा लेवल 49 तक है, इसीलिए कोई बात नहीं। हम लोग अभी फिलहाल इस मेमोरिस्ट को ले जाने वाला है पीछे उस बर्फीले आइलैंड में एंड देखने वाला है भाई इस मेमोरिस्ट का पावर। अच्छा मैं अटक गया। आजा बेटा आजा, ओए एस्ट्रागन मुझे ले ले यार। एस्ट्रागन क्या कर रहा है भाई, मुझे ले जा यार। मैं जंप कर दिया नीचे और एस्ट्रागन आया भी नहीं मेरे पीछे पीछे। No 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 no, यहाँ पर तो काफी सारे गोरी रैट है, ये लोग मेरे साथ फाइट लेना चाहता है भाई। रुक जा बेटा। ओ, ओ इनके साथ मैं एस्ट्रागन का मेमोरिस्ट का फाइट करा दूं क्या? रुको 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 रुको, देखते हैं भाई मेमोरिस्ट के साथ इनका फाइट देखते हैं भाई। मार मेमोरिस्ट मार। ओ भाई ये कौन सा अटैक था यार, ये कौन सा अटैक मारा इसने अभी अभी? वो मेमोरिस्ट अटैक नहीं कर पा रहा है, छोटी सी जगह में अटैक नहीं कर पा रहा है। रुको गाइस इसको बड़ी सी जगह में ले चलते हैं यार। इसने तो काफी तगड़ा वाला एक अटैक दिया। इन लोगों से छोटे मोटे पोकेमॉन से इनका फाइट नहीं करेंगे, बड़े बड़े पोकेमॉन से इनका फाइट करेंगे भाई। यार ऊपर क्यों नहीं जा रहा है एस्ट्रागन? ऊपर चल भाई। पैर में अटक गया क्या यार? ये पैर में अटक गया, काफी मुश्किल से जाना पड़ा भाई। अच्छा इसको मैं पैर में भी नहीं जा सकता। एस्ट्रागन यार काफी स्लो पोकेमॉन है। देखो ओ, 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 नीचे से ये लोग अटैक दे रहा है। रुक जा बेटा, तुम लोगों को छोड़ दिया ठीक है ना, शुक्र मनाओ तुम लोगों को छोड़ दिया मैंने। यहाँ पर तो चिलेट है भाई। रेंड्रिक्स सारे कहाँ पे है? रेंड्रिक्स काफी खतरनाक पोकेमॉन है। या फिर यहाँ पर मेमोरी क्रिस्ट मिल जाएगा तो सही रहेगा यार। ये वाला आइलैंड में तो कोई पोकेमॉन स्पॉन ही नहीं हुआ है भाई। इधर तो भाई सारे चिलेट ही घूम रहे हैं, दूसरे पोकेमॉन मुझे इधर नहीं मिल रहा है गाइस, मुझे जाना पड़ेगा कहीं और। ये देखो एस्ट्रागन भाई कितना स्लो स्लो जा रहा है भाई, ये काफी स्लो जा रहा है एस्ट्रागन। ओके सो गाइस यहाँ पर देखो काफी सारे लवेंडर है एंड भाई टोको टोको भी है यहाँ पर, तो इनके साथ फाइट लगा देते हैं मेमोरिस्ट का। I think बढ़िया फाइट जाएगा। रुको रुको मैं पहले नीचे चलता हूँ। आजा बेटा आप फाइट ले, देखता हूँ मेमोरिस्ट के साथ। यार एस्ट्रागन फाइट ले रहा है। अब देखते हैं गाइस मेमोरिस्ट का अटैक कैसा होता है इनके आगे। वो भाई ग्राउंड अटैक दे रहा है यार। ये लाइटनिंग अटैक कैसा देता है वो देखना मुझे। लाइटनिंग अटैक मार, लाइटनिंग अटैक मेमोरिस्ट। यार ये गोल्डन मेमोरिस्ट भी बोल सकते हैं आप लोग गाइस। वो मेरे ऊपर अटैक आ रहा है। No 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 no, वो देखो वो देखो, देखो कुछ तो दे रहा है भाई। यार ये वाला अटैक कब आया इसका आगे भाई? ये अटैक कैसे आ सकते हैं मेमोरिस्ट के ऊपर? ये कौन सा अटैक है भाई? ओ तेरी, ये अटैक मैंने पहली बार देखा है मेमोरिस्ट के अंदर। गाइस ये गोल्डन मेमोरिस्ट है भाई, गोल्डन मेमोरिस्ट भाई साहब।
मेमोरिस्ट के अंदर ये अटैक कैसे आया? इसके अंदर में गाइस मैं और भी खतरनाक से स्किल्स डालने वाला हूँ और इसको फुल मैक्स करने वाला हूँ गाइस, पूरे 4 स्टार। एंड उसके बाद गाइस देखने वाले इसका स्किल्स कैसा होता है। फिलहाल के लिए आप लोगों को इसका स्किल्स कैसा लगा मुझे जरूर से बताना कमेंट पे। आई होप सभी को अच्छा ही लगा होगा भाई। देखो यार किस तरीके से मार रहा है सभी को। इसके साथ मेमोरिस्ट वर्सेस मेमोरिस्ट फाइट करा दूं क्या? आप लोग बताना कमेंट पे इसके साथ कौन से कौन से पोकेमॉन का मैं फाइट कराऊं। उसके बाद देखने वाले हैं ये सबको किस तरीके से डिफीट करता है। ओ भाई इसका तो एक बाल भी बाका नहीं हुआ भाई, किस तरीके से सबके साथ ये फाइट ले रहा है। और मेरे पास मेमोरिस्ट का सडल है क्या? नहीं यार मेरे पास मेमोरिस्ट का सडल नहीं है। फटाफट से मेमोरिस्ट का सडल भी मुझे अनलॉक करना है। सो आई होप गाइस आप सभी को आज का वीडियो काफी मजेदार लगा होगा। ऐसी मजेदार गेम प्ले वीडियोस देखने के लिए जरूर से सब्सक्राइब कर देना, एक लाइक जरूर से कर देना और गाइस कमेंट में मुझे जरूर से बताना जो चीज़ मैंने पूछा है। सो गाइस मैं आप सभी के साथ मिलने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो पे काफी जल्द। सो गाइस टेक केयर। और ये मैं कहाँ पे आ गया? अभी मुझे घर जाना पड़ेगा, डर लग रहा है, इतने सारे पोकेमॉन मेरे चारों तरफ आ गया भाई। अच्छा सारे सो रहे हैं, अच्छा हुआ सारे सो रहे हैं।